हाय फ्रेंड्स, हमारी stitching चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको चार कली का petticoat cutting and stitching सिखाएंगे, जिसके लिए हम आपको पेटीकोट से भी मेजरमेंट लेना बताएंगे। अगर आपके पास कोई अपने माप का पेटीकोट है, और ये हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है और ये हमारा कॉटन का फैब्रिक है, इसी दो मीटर फैब्रिक में से हम आपको छत्तीस कमर का पेटीकोट बनाना बताएंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि पहले हम अपने इस पेटीकोट को नाप लेंगे कि हमारा ये कितना है लेंथ में। तो देखिए, इसको आप उल्टा करके नापिए चाहे सीधा करके, लेकिन एग्जैक्ट नाप होना चाहिए। तो आप जो हमारा ये वाला हिस्सा है, ये चीन वाला हिस्सा, इसको बेल्ट भी बोलते हैं, चीन भी बोलते हैं, इसको छोड़ के आपको और फ्रिल को भी छोड़ देना है, क्योंकि वो हम अलग से लेंगे। तो आपका जितना भी, जैसे चौंतीस इंच बैठ रहा है, पैंतीस इंच बैठ रहा है, तो हमारा यहाँ से चौंतीस इंच बैठ रहा है, ये फ्रिल वगैरह सब कुछ हटा के, ठीक है। और ये कॉटन का है पेटीकोट, तो इसमें हम दो तीन इंच ज़्यादा ही लेके चलेंगे। और इसका घेरा भी, ये रेडीमेड है तो इसका घेरा ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ से हम इसको पूरा मेजरमेंट करके और फिर अपने कपड़े पे कटिंग करेंगे। जो इसकी हमारे पास बेल्ट है वो हमारे पास इसकी बीस इंच है बेल्ट, ये देखिए यहाँ से बीस इंच है। और इसकी जो चौड़ाई है वो दो इंच है, यानी कि वो चार तह में, वो डबल में है, तो ये चार इंच की है टोटल। और हम ऐसे नाप रहे हैं तो ये दो इंच की बैठ रही है। अब हमारा जो ये दो मीटर कपड़ा है इसको हम बिछा लेंगे चार तह में। ये देखिए यहाँ से आपको इसे अच्छे से बराबर करना है एकदम, और यहाँ से आपको पहले फ्रिल निकालनी होगी। तो जो किनारी वाले पार्ट हैं वहाँ से मैं फ्रिल निकालूंगी। ये देखिए ऐसे रखना है इसको, चार तह में रख लीजिए, जिससे हमारी एक बार में ही फ्रिल निकल जाए। तो यहाँ से देखिए मैं इसमें एक इंच की फ्रिल रखूँगी, तो उसमें हम दो इंच लेंगे, क्योंकि हमारा सिलाई में भी जाएगा और थोड़ा बहुत हम मोड़ेंगे तो उसमें भी, तो इसीलिए आप दो इंच की फ्रिल लेके ही चलें, उससे कम ना लें, फिर वो ज़्यादा छोटी हो जाएगी। तो मैं दो इंच में एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लूँगी और ये मेरी करीबन जो फ्रिल होगी वो चार मीटर की होगी, क्योंकि मैंने डबल में रखा है। अब फ्रिल वाले से मैंने निकाल के अब मैं चार इंच इसमें से बेल्ट के लिए कट कर लूँगी इस तरीके से, नाड़े और बेल्ट के लिए। ये भी अभी चार फोल्ड में ही है कपड़ा। और ये मैं लंबाई वाली, वो मैंने चौड़ाई वाली साइड से कट की थी जो किनारी होती है हमारे कपड़े की, और जो मैं ये बेल्ट कट कर रही हूँ ये मैं लंबाई वाली साइड से निकाल रही हूँ। तो हम ऐसे नापेंगे तो ये हमारा चार इंच है। तो इस तरीके से इसको हम निकाल के अलग कर देंगे। तो ये हमारा, अब जो हमारे पास बाकी का फैब्रिक है उसको हम दो फोल्ड में बिछा लेंगे। ये देखिए यहाँ से हम दो फोल्ड में बिछा लेंगे। और हम आपको छत्तीस कमर का बता रहे हैं, तो यहाँ पे आपकी जितनी भी कमर है उसमें आपको दो इंच ज़्यादा लेना है। तो यहाँ से हम जो हमारी कमर है वो आ रही है छत्तीस, तो छत्तीस का आता है नौ, नौ में हम एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। एक ले लीजिए आप, दो ले लीजिए। अगर फिटिंग में पहनना चाहती हैं तो आप एक इंच लीजिए, लेकिन मैं हल्का सा रख रही हूँ इसको मतलब लूज़ में, तो मैं इसको यहाँ से डेढ़ इंच ले रही हूँ। और यहाँ से मैं जो निशान है वो मैं पूरा ही ले रही हूँ अभी तो, जितना मेरा आ रहा है, क्योंकि हम इसे और तरीके से कटिंग करना सिखाएंगे आपको, तो इसलिए आपको इसमें कुछ नहीं करना है। लंबाई तो आपको लेनी ही नहीं है अभी इसमें, बस आप इन कलियों को काट लीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कि आपको लंबाई कैसे कम करनी है जिससे आपका जो पेटीकोट है वो एकदम अच्छा बनेगा और ऊंचा नीचा बिल्कुल भी नहीं होगा। हम जिस तरीके से सिखा रहे हैं आप उस तरीके से देखिए। और ये खूब घेर होगा नीचे से इसमें, मतलब इसे आप दो मीटर फैब्रिक में से आप थोड़ी सी जो मतलब मीडियम साइज़ की लेडीज़ होती हैं उनका भी बना सकती हैं। वो इसलिए क्योंकि उनको प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, नीचे के घेरे में, अगर कम कपड़ा होता है तो। लेकिन इसका जो घेरा होगा वो काफ़ी ज़्यादा ही होगा। अब यहाँ से हम इसको कटिंग कर देंगे। मेरे पास चार कलियाँ होंगी, तो यहाँ से मैंने कटिंग कर दिया है। अभी हमें क्या करना है, देखिए अभी आपको इसमें कोने दिख रहे हैं। अभी आपको क्या करना है, ये उठाना है। पहले इसको ऊपर से खोल लीजिए, ठीक है। अब ऊपर से खोलने के बाद इसको ऐसे मोड़ दीजिए और देखिए जितना पार्ट आपका ऊपर निकल रहा है उसे निकलने दें, जितना एक दो इंच निकल रहा है। और यहाँ से ऐसे कटिंग कर दीजिए इसकी। इससे क्या होगा कि ये एकदम बराबर कटेगा और कहीं पे भी आपको पेटीकोट ऊंचा नीचा नहीं दिखेगा। तो यहाँ से देखिए, अब आपको मैं दिखाती हूँ, यहाँ से भी हल्की सी दे देंगे गोलाई, जो बीच में से हल्का सा उठा हुआ है, ये देखिए। और ऊपर वाले हिस्से को छोड़ दीजिए, वो थोड़ा बहुत हमारा जब कट जाएगा जब हम इसे सिलेंगे। अब यहाँ से देखिए जितना भी हमारे पास जो इसकी लेंथ है वो आ रही है छत्तीस इंच पे, तो हमें चौंतीस का चाहिए, तैयार चाहिए था, तो हमने छत्तीस इसलिए लिया है क्योंकि ये सूती पेटीकोट है कॉटन का, तो ये धुलने के बाद एक दो इंच तो ये वैसे ही ऊपर होता है। अब हम इसको देखिए फिर से यहाँ से बराबर कर लेंगे अच्छे से नीचे से। अब जो आपको ये वाला कपड़ा दिख रहा है एक्स्ट्रा, इसको भी हम यहाँ से अब निकाल देंगे, ठीक है। ये हो गया अब हमारा। अब ये आपको दिख रहा होगा ये कलियाँ एकदम बराबर हो गई हैं और मार्जिन भी हमारे पास खूब सारा है तो वो निकल गया है। अब हम सेम अपनी ये वाली कली को करेंगे। अब आपको वही कली उठा के इसके ऊपर रख देनी है इस तरीके से, बिल्कुल ऐसे, और बस कटिंग कर देनी है। जैसे जैसे कटिंग हुई पड़ी है उसी तरीके से कटिंग कर दीजिए, आपको बाकी कुछ नहीं करना है। पहले ऊपर से कर देंगे यहाँ से, अब नीचे से कर लेंगे और फिर इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई करना भी बहुत आसान है इसकी, बस आप वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक, हम अच्छे से सिखाएंगे आपको इसकी सिलाई करना। तो ये हो गई हैं इसकी चार कलियाँ, अच्छे से बराबर कर लेंगे। तो देखिए ये चार कलियाँ हो गई हैं। अब आपको हम इसमें सिलाई बताएंगे कि सिलाई कैसे करनी है आपको इसकी। और अब इसकी जो हम नाप रहे हैं, तो जैसे कि हमको ये चौंतीस का तैयार, मतलब चौंतीस इंच का मेरा पेटीकोट तैयार है, ठीक है। और उसमें मेरी बेल्ट भी आएगी दो इंच की, और मेरा इसमें क्या बोलते हैं नीचे फ्रिल भी आएगी। तो इसकी जो लंबाई होगी वो मेरी चौंतीस से ज़्यादा होगी, यानी कि छत्तीस सैंतीस होगी, और धुलने के बाद सुकड़ता ही, तो इसलिए मैंने इसको दो तीन इंच ज़्यादा कट किया है। क्योंकि जब पेटीकोट तैयार चौंतीस है तो इसमें हम बेल्ट का और उसका कर लेंगे प्लस तो हमारा ज़्यादा हो जाएगा। तो ये हमारी बेल्ट है, इसमें हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा जोड़ेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा कम है हमारा। जो हमने डबल में ये पट्टी कट की थी इसी को हम दो तीन इंच के बराबर जोड़ लेंगे इसमें। और ये जो कपड़ा बचा है इसमें से हम फ्रिल बनाएंगे अपनी। आप चाहें तो किनारे वाले पार्ट को मोड़ सकती हैं, वरना ये किनारे वाला पार्ट अच्छा लग रहा है तो मैं इसको देखती हूँ, अगर मोड़ूंगी तो, वरना ये ऐसे ही बहुत अच्छा लग रहा है। और देखिए इसमें तो बहुत छोटी फ्रिल है, इसमें तो डिज़ाइनर फ्रिल है, लेकिन मैं इसमें भी छोटी बनाऊंगी, लेकिन इतनी छोटी नहीं होगी, वो एक से सवा इंच की फ्रिल होगी। अब उसके बाद इसकी जो सिलाई होगी वो हम शुरू कर लेते हैं। तो उसके लिए देखिए आपको एक कली रखनी है, एक तो आपको थोड़ा सा जो तिकोना हिस्सा होता है वो लेना है, एक थोड़ा पार्ट वाला हिस्सा होता है वो लेना है, यानी कि एक सीधा हिस्सा और एक थोड़ा सा टेढ़ा हिस्सा। और इस तरीके से चारों को रख के और निशान लगा लीजिए ताकि आपको सिलने में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो देखिए ये एकदम बराबर है, अभी थोड़ा बहुत सिलाई में ऊपर नीचे होंगी, वो हम थोड़ा थोड़ा कटिंग करके आपको सिखा देंगे। तो देखिए हम निशान लगा रहे हैं, दोनों पार्ट जुड़ेंगे और ये दोनों पार्ट जुड़ेंगे। तो इससे हमें ये पता रहेगा, चाहे आप थोड़ा सा सुई से टाँका लगा दीजिए चाहे कच्चा कर लीजिए। अब दोनों की हम ऐसे उल्टी साइड मिला के और हम सीधी सॉरी सीधी साइड मिला के और उल्टी साइड से हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए चारों कलियों को हमें एक साथ सिल लेना है। ये दोनों कली सिल ली, अब दोनों को भी सिल लेंगे। तो देखिए मैंने अच्छे से इनको सिलाई कर लिया है। अब आपको मैं आपको इन्हें बराबर करना बताऊंगी। थोड़ी थोड़ी छोटी बड़ी हैं, इनको इस तरीके से देखिए बराबर कर देंगे। वहाँ मतलब इनमें जहाँ तक कपड़ा आया वहीं तक करना है, आपको आगे तक नहीं जाना है बस, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे कि अब हम इसमें फ्रिल लगाएंगे और इसको देख लेंगे कि कहीं से छोटा बड़ा तो नहीं है। तो आप देख सकती हैं ये एकदम हर जगह से बराबर है, कहीं से ना ही छोटा पार्ट है ना ही बड़ा। अब हम चीन को बाद में लगाएंगे, पहले यानी बेल्ट को पहले हम फ्रिल लगा लेते हैं। जो हमने फ्रिल ली थी तो इसको हम ऐसे आधा आधा इंच मोड़ते हुए इसको ही हम पूरा करेंगे। अगर थोड़ा बहुत कम पड़ेगा तो हमने जो बेल्ट में बेल्ट के लिए कपड़ा कट किया था उसमें से थोड़ा सा हम जोड़ लेंगे। और तो देखिए हम किस तरीके से लगा रहे हैं, इसी तरीके से आपको लगानी है फ्रिल। तो ये देखिए बहुत ही फास्ट लग जाती हैं ये, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रिल वाला। अगर आप फ्रिल वाला नहीं बनाना चाहती हैं तो आप बिना फ्रिल का बनाना चाहती हैं तो उसको आप ऐसे मोड़ दें। अब हमने इसके ऊपर भी सिलाई लगा ली है और इसको यहाँ से मोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ से हमने अच्छे से मोड़ दिया है और चार इंच का हम यहाँ से खुला रखेंगे, यानी कि जो चार इंच है वहाँ तक खुला रख के और इस तरीके से इसे मोड़ेंगे। और मैंने इसे वहाँ से भी बंद कर दिया है, जो फ्रिल लगा के, फ्रिल के ऊपर एक सिलाई लगा के और साइड से बंद कर दिया है। बस इसमें बेल्ट लगानी बाकी है।
तो साइड से आप जितना ओपन रखना चाहती हैं उतना ओपन रख के आप बस बाकी की को बंद कर दें। तो ये देखिए हमने इतना ओपन रखा है इसे चार इंच तक। अब हम इसमें बेल्ट लगा लेंगे तो उल्टा करके रख लेंगे पेटीकोट को और जो हमारी बेल्ट वाली साइड थी उसके एक छोर को मैंने सिल लिया है, यानी कि एक सिरे को, और फिर हम ऐसे लगा देंगे सिलाई को। उल्टी साइड से रखना है पेटीकोट को देखिए, और ऐसे बेल्ट को भी उल्टा करके रखना है और ऐसे सिलाई को लगाएंगे और पूरे में घुमा के लगा देंगे। फिर आपको हम इसे मोड़ना बताएंगे। अब यहाँ से भी जितना भी आपका एक्स्ट्रा उसे कटिंग करके उतना मोड़ दीजिए। तो देखिए अब हमने सीधा कर लिया है पेटीकोट को। अब इसे सीधी साइड को आधा इंच मोड़ के और दो दो इंच तक ऐसे पिन लगा के और फिर इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ से हम पिन लगा देंगे ताकि अच्छे से ये झोल वगैरह ना पड़े, ऐसे कच्चा भी कर सकती हैं। तो पिन लगा ली है, बस अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से और पिन को निकाल देंगे और सिलाई को लगा देंगे। तो कहीं पे भी झोल नहीं पड़ेगा। तो इसी तरीके से आप चार कली का पेटीकोट बना सकती हैं। आपकी जितनी भी कमर है उसका चौथा हिस्सा निकाल के और उसमें एक इंच दो इंच जितना भी आप एक्स्ट्रा लेना चाहती हैं वो आप लेके अपने लिए पेटीकोट बना सकती हैं। तो ये मैंने छत्तीस कमर का बनाया है। तो इसी तरीके से किसी भी साइज़ का बनाइए और कॉटन के कपड़े से बनाइए, चाहे आप टेरीकोट के कपड़े से बनाइए, पेटीकोट सेम ही कटिंग होगा जैसे हमने सिखाया है। और इस प्रोसेस से अगर कटिंग करते हैं तो ना ही तो वो छोटा होता है ना ही बड़ा, एकदम बराबर आता है। तो इसका जो फाइनल लुक है वो हम दिखाएंगे आपको रख के किस तरीके से आया है। तो देखिए पूरा पेटीकोट बन के तैयार है। आप देख सकती हैं कि इसका घेरा भी खूब सारा है, कमर एकदम बराबर है, साड़ी के साथ का पेटीकोट है और एक फ्रिल भी बहुत अच्छे से आई है और एकदम बराबर है, ना ऊंचा है ना ही नीचा है। मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।